नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूं आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, 23 जुलाई दिन शनिवार को सावन माह की दशमी है। सावन माह की दशमी पर आप यह उपाय करते हैं तो आपको बड़े से बड़े कर्ज से मुक्ति मिलेगी। यदि आप पर बहुत अधिक कर्जा बढ़ गया है और धन की आवक रुक गई है तो आप यह उपाय अवश्य करिएगा। आपको क्या करना है, इसके लिए आपको शमी पत्र चाहिए हैं। आप 11, 21 या 31, आपको जितने भी शमी पत्र मिल जाएं आप उतने ले लीजिए। साथ में आपको 1 से 2 चम्मच शहद चाहिए हैं और एक लोटा जल चाहिए हैं। अब आपको क्या करना है, अब इस सामग्री को लेकर आपको शिव मंदिर जाना है। आप कभी भी यह उपाय कर सकते हैं दिन भर में। आपको शिव मंदिर जाना है और शिव मंदिर जाकर सबसे पहले एक लोटा जल शिवलिंग पर समर्पित करना है। उसके बाद जो शमी पत्र आप लेकर गए हैं वह शमी पत्र को एक एक करके आप शहद में डुबो लें। जब वह चिपचिपा हो जाए उसके बाद आप एक एक करके शमी पत्र को शिवलिंग पर अर्पित करें और Shree shivay namastubhayam मंत्र का स्मरण करें। बाबा से प्रार्थना करें कि आप पर बहुत अधिक कर्ज हो गया है, आप उनके लिए धन के रास्ते खोलें, धन की आवक के रास्ते खोलें, आपके व्यापार और नौकरी में आपका सहयोग करें, उन्नति प्रदान करें, यश और मान सम्मान आपका बढ़ाएं, जिससे आपका धीरे धीरे करके यह कर्ज समाप्त हो जाएगा। यह सावन माह की दशमी पर ही आपको यह उपाय करना है, चाहे वह अंधेरे की हो या उजाले की हो, यानी Krishna पक्ष की दशमी हो या शुक्ल पक्ष की दशमी हो, किसी भी दशमी पर आप यह उपाय कर सकते हैं, लेकिन सावन माह की दशमी होनी चाहिए। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें। कमेंट बॉक्स में Shree shivay namastubhayam, हर हर महादेव, Om namah shivaya लिखकर मुझे अवश्य बताइएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें, जिससे मेरा जब भी कोई नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव। धन्यवाद दर्शकों।